नमस्कार दोस्तों, आप सभी का तहे दिल से स्वागत है हमारे YouTube channel SSB to success पर। हम एक बार फिर हाजिर हैं आपके लिए एक बेहतरीन वीडियो लेकर। दोस्तों, इंडियन आर्म्ड फोर्सेस को इस मुकाम तक पहुंचाने में जितना योगदान देश के वीर सपूतों का है, उतना ही देश की वीरांगनाओं का भी है। देश की महिलाओं ने भी अपनी ड्यूटीज़ को बखूबी निभाया है। उन्होंने पूरी निष्ठा और साहस के साथ हर मुश्किल का सामना किया और देश की रक्षा के लिए हमेशा तत्पर रही। आज के इस मोटिवेशनल वीडियो में हम एक ऐसी ही वीरांगना की बात करेंगे जिनकी जिंदगी देशभक्ति गीत ऐ मेरे वतन के लोगों ने पूरी तरह बदल दी। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं देश की पहली महिला Air Marshal Padma Bandopadhyay की, जिन्होंने यह मुकाम तय करने में बहुत सी मुश्किलों का सामना किया, पर सिचुएशंस के आगे हार कभी नहीं मानी। Air Marshal Padma Bandopadhyay ने उस समय एयरफोर्स ज्वाइन करी जब ऐसा करने का कोई महिला सोच भी नहीं सकती थी। एयरफोर्स ज्वाइन करने के साथ साथ उन्होंने बहुत से अचीवमेंट्स भी अपने नाम किए, जिन्हें पाने के लिए पूरी निष्ठा, विश्वास और समर्पण की ज़रूरत होती है। आज के इस Biography वीडियो में हम Air Marshal Padma Bandopadhyay के जीवन के बारे में विस्तार से जानेंगे कि कैसे एक मिडिल क्लास तमिल फैमिली में पैदा हुई लड़की देश की पहली महिला Air Marshal बनी। Air Marshal Padma Bandopadhyay के लाइफ का सफ़र शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आपको हमारे अपकमिंग वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। Air Marshal Padma Bandopadhyay का जन्म 4 नवंबर 1944 को तिरुपति, आंध्र प्रदेश में तमिल स्पीकिंग अय्यर फैमिली में हुआ। इनका बर्थ नेम पद्मावती स्वामीनाथन था। अभी पद्मा केवल 4-5 साल की ही थी तभी इनकी माता को टीबी हो गया तथा इस बीमारी के कारण उन्होंने बिस्तर पकड़ लिया। इनकी मदर की इलनेस एंड हॉस्पिटलाइजेशन ने ही इन्हें डॉक्टर बनने के लिए मोटिवेट किया। काफ़ी छोटी उम्र में ही वह अपनी मदर की केयर गिवर बन गई थी। इसी बीच उन्होंने अपनी early education Delhi Tamil Education Association Senior Secondary School से ह्यूमैनिटीज स्ट्रीम में कंप्लीट की।
पद्मा जी ने सिचुएशंस के कारण ह्यूमैनिटीज़ में ग्रेजुएशन तो कर ली थी, बट उन्हें बनना तो डॉक्टर ही था। इसी कारण उन्होंने अपनी स्ट्रीम चेंज कर ली फ्रॉम ह्यूमैनिटीज़ टू साइंस। इस अनकॉमन ट्रांजिशन के बाद उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी से साइंस स्ट्रीम में अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की। इन्होंने अपनी प्री मेडिकल की पढ़ाई किरोड़ीमल कॉलेज से पूरी की। She joined the Armed Forces Medical College Pune in 1963। आपको बता दें कि आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल कॉलेज की स्थापना 1962 में हुई थी और 1963 में इस कॉलेज को ज्वाइन करना अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि थी। बात करें पद्मा जी के कैरियर की तो इन्होंने 1968 में indian air force को ज्वाइन किया। बनना तो ये पायलट चाहती थी, बट कुछ मेडिकल इश्यूज के कारण उनका पायलट बनने का सपना अधूरा रह गया। फिर भी इन्होंने हार नहीं मानी और indian air force ज्वाइन करके इतने अचीवमेंट प्राप्त किए जो भारत में पहली बार किसी फीमेल ऑफिसर ने अपने नाम किए थे। Air Marshal Padma Bandopadhyay की शादी विंग कमांडर एसएन बंदोपाध्याय से हुई, जो एक एयरफोर्स ऑफिसर थे। आपको बता दें कि पद्मा जी और सतीनाथ जी पहले ऐसे एयरफोर्स कपल हैं जिन्हें Presdent's अवार्ड से सम्मानित किया गया in the same investiture parade. इससे पहले indian air force के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ। डॉक्टर Padma Bandyopadhyay देश की पहली महिला Air Marshal तो थी ही, इसके अलावा भी उन्होंने बहुत से ऐसे मुकाम प्राप्त किए थे जो पहली बार ही किसी लेडी ऑफिसर ने अपने नाम किए थे। बात करें इनके अचीवमेंट्स की तो ये एक या दो नहीं, काफ़ी है। चलिए एक नज़र डाल लेते हैं इनके अचीवमेंट्स पर। 1971 के इंडो पाक वॉर में इन्होंने एज ए डॉक्टर काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। युद्ध में घायल हुए सैनिकों का इन्होंने अपने हाथों से ट्रीटमेंट किया था, जिसके लिए इन्हें विशिष्ट सेवा मेडल से सम्मानित किया गया। Doctor Bandopadhyay aviation medicine expert हैं, साथ ही यह New York academy of science की मेंबर भी रह चुकी हैं। पद्मा जी नॉर्थ पोल में साइंटिफिक रिसर्च करने वाली पहली भारतीय महिला है। यह पहली महिला आर्म्ड फोर्सेस ऑफिसर थी जिन्होंने डिफेंस सर्विस स्टाफ कॉलेज से 1978 में कोर्स पूरा किया। पद्मा जी देश की पहली महिला थी जो सन 2002 में एयर वाइस मार्शल बनी। She is first women air marshal of Indian Air Force. वहीं पद्मा जी आर्म्ड फोर्सेस की सेकंड फीमेल ऑफिसर हैं जिन्होंने 3 स्टार रैंक हासिल की। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 3 स्टार रैंक हासिल करने वाली आर्म्ड फोर्सेस की पहली महिला ऑफिसर थी surgeon vice admiral Punita Arora.
Air marshal Padma ji air commander के पद पर प्रमोट होने के लिए indian air force की पहली महिला अधिकारी बनी। वह aerospace medical society of India की पहली महिला फिलो भी हैं। Padma ji general medical science at the air headquarters की डायरेक्टर भी रह चुकी हैं। उस समय में इतनी सारी अचीवमेंट अपने नाम करना, वो भी एक महिला के द्वारा, अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि थी। Air marshal Padma Bandopadhyay ने अपने शानदार कैरियर में मिलिट्री अवार्ड्स एंड डेकोरेशंस भी प्राप्त किए। बात करें इनके मिलिट्री अवार्ड्स की तो इन्हें अति विशिष्ट सेवा मेडल, विशिष्ट सेवा मेडल, पश्चिमी star Sangram medal, operation Vijay medal, high altitude service medal, service medal से सम्मानित किया गया। वहीं बात करें इनके अवार्ड्स एंड ऑनर्स की तो जनवरी 2020 में इन्हें Padma Shri अवार्ड से सम्मानित किया गया in the field of medicine. आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Padma awards are the highest civilian honours of the country. जनवरी 2006 में इन्हें परम विशिष्ट सेवा मेडल से नवाजा गया। She honoured with अति विशिष्ट सेवा मेडल इन जनवरी 2002। साथ ही इन्होंने इंदिरा प्रियदर्शनी अवार्ड भी प्राप्त किया। आपको बता दें कि यह award ministry of environment and forest द्वारा दिया जाता है। यह अवार्ड इंडिविजुअल एंड इंस्टीट्यूशन को दिया जाता है जिन्होंने field of afforestation and wasteland development में सराहनीय कार्य किया हो। जनवरी 1973 में इन्हें विशिष्ट सेवा मेडल से सम्मानित किया गया। दोस्तों, ये थी देश की पहली महिला Air Marshal की Biography. इनकी Biography ने बहुत सी फीमेल एस्पिरेंट्स को मोटिवेट किया होगा कि सिचुएशन के सामने हार मानने की बजाय उनका सामना करके वो भी Air Marshal Padma Bandopadhyay जैसे एक काबिल ऑफिसर बनकर देश और परिवार का नाम रोशन कर सकती है। उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये मोटिवेशनल वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं आपसे हमारे अपकमिंग वीडियो में। टिल then, जय हिंद।